लीब्रा इंप्रेस में टेवल कैसे बनाया जाए टेवल बनाना बहुत आसान है दीखी यहाँ पर इंसर्ट में ही आपको टेवल का पूरा मिलेगा तो यहाँ टेवल दिया हुआ है तो इस टेवल पे क्लिक कर दीजे जैसे ही आप टेवल पे क्लिक करेंगे तो आपको कितनी टेबल्स चाहिए जैसे मालीजे 5 चाहिए columns और 2 rows चाहिए कैसा चाहिए तो जैसे मालीजे मैं यहाँ पर कर देता हूँ 6 rows और 5 columns तो यहाँ पर जैसे ही okay करेंगे तो यहाँ पर देखेंगे यह tables create हो जाएंगे यह बहुत असान है create करना और अब यह चाहते हैं कि इस वाले देखें यह पहला वाला है यहाँ पर मैं 1 लिखता हूँ और अगर मैं 1 लिखता हूँ और यहाँ पर 2 लिखता हूँ ठीक है दोनों ही का color हम बदलना चाहते है ठीक है तो बस यहाँ पर चले जाएए यहां पर आजाएए इसको yellow करना है तो yellow कर दीजे देखिए यह yellow में हो गया अब यहां पर click कीजिए इसका color बदलना चाहते हैं तो यहां पर देखिए इसको मैं green कर दे रहा हूँ फिर अगले में आजाएए यहां पर आने के बाद यहां पर इसको red कर दीजे तो यह देखिए red में हो गया इसी तरीके से आप अलग-अलग हिस्से का color change कर सकते हैं size वगर बढ़ा नहीं हो तो आप इसे पूरा selection में ले लिजे और यहां से आप size बढ़ा सकते हैं delete करना हो बहुत आसान है delete भी कर सकते हैं ठीक है यहां पर right click कीजिए यहां से delete कर दीजिए ठीक है यह पूरी table ही delete हो जाएगी अगर select रहेगा तो ठीक है लेकिन हमें क्या करना है हमें सिर्फ एक delete करना है तो क्या करेंगे इसमें click रखेंगे यहां पर जाएंगे और यहां पर delete कर दिंगे इसको ठीक है यह टिलेट दिया हूए दिलीट रो डिलीट करना है घालक यहाँ पर कोलन डाय तो इस तरते से miड़ीट भी कर सकते हैं यह बहुत आपकोफ के बाद समैं आ गई होगी वेडियू अच्छी लगा तो शेयर करें थांक YOU for watching this video